राजंदर गौन को निरवरोध पारसत किया गया चेन बीते दिनों कक्रहटी के बाद नमबर 13 के पारसत का असमय निधन हो गया था जिसके बाद से पारसत का उपचुनावनर धारत किया गया था जिसका मद्दान पांच जनवरी को होना था मगर बार नमबर 13 से पारसत पद ही तू राजंदर गौन को निरवरोध चुना गया है उनके वरोध में किसी भी अभ्यर्थी द्वारा अपना फाम जमा नहीं किया गया है जिससे उन्हें निरवरोध ही चुन कर दिया गया है राजंदर गौन को पांच जनवरी कोई बात प्रमार पत्र भी दिया जाएगा पिपरवाय बस स्टेंड की पास बनी दुकान में रात्री की समय लगी आख सामान जल कर खाक अग्यात कारणों की चलती लगी आख पिपरवाय ग्राम में घटी घटना अवानगन थाना च्छीत रंतरगत आने बाली पिपरवाय ग्राम में उस समय हल चल मच गया जब लोगों को पता चला कि बस स्टेंड की पास बनी दुकान में आग लगी हुई है वा दुकान जल लही है आग की खबर सुनते ही दुकान मालिक ताराचंद यादा इवं बन्टी वर्मन मौकी पर उजा कर देखा तो तब तक दुकान में रखा सामान जल कर खाक हो गया हम आपको बता दें कि दुकान जनल स्टोर की थी जिसमें आग लग जाने की करण पूरी तरह से जल कर खाक हो गई